नमस्कार दोस्तों, स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जय हो बागेश्वर धाम, हर हर महादेव, जय जय हनुमान, जय सिया राम। उम्मीद करूंगी आप सब बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। दोस्तों, आप सभी से निवेदन करना चाहूँगी कि हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए। मैं आप सभी के लिए बेहद ही धन प्राप्ति हेतु अचूक उपाय लेकर के आती हूँ, जिसे करने से आपके घर की धन की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों, हम सभी को पता है हमारे जीवन में किसी न किसी तरह का कोई ना कोई कष्ट होता ही है, चाहे तो धन को लेके या घर के सुख शांति के लेके या किसी के स्वास्थ्य को लेके, लेकिन हम लोग उसके लिए किसी न किसी तरह का उपाय घर में करवाते ही हैं। जैसे कि अगर हमारे घर में धन की कमी है तो हम लोग माँ लक्ष्मी का पूजा करवाते हैं, या हम लोग अलग-अलग कथाएं, चालीसा या दूसरे का वीडियो देखते हैं धन प्राप्ति और घर में सुख शांति हेतु। आज का उपाय आप सभी के लिए बेहद ही चमत्कारी होने वाला है, इसीलिए वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, हम सभी को पता है मंगलवार के दिन हम लोग हनुमान जी का पूजा करते हैं। वैसे तो हनुमान जी का रोज़ ही पूजा होता है, लेकिन विशेष रूप से हम लोग मंगलवार को पूजा करते हैं। दोस्तों, आप सभी को ये भी पता है कि मंगलवार बहुत सारे घरों में किया भी जाता है, यानी कि मंगलवार व्रत। मंगलवार व्रत करने का बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी लाभदायक आप सभी को फल मिलता है, इसलिए मंगलवार व्रत हर एक प्रत्येक व्यक्ति को करना ही करना चाहिए। दोस्तों, आप सभी को पता है वैसे तो मंगलवार के दिन हम लोग हनुमान जी का पूजा करते हैं, लेकिन अगर आप लोग इस दिन पीपल का भी पूजा करते हैं तो आप सभी को उससे भी विशेष लाभ मिलने वाला है। माना जाता है कि हम लोग शनिवार के दिन विशेष रूप से pipal ka puja करते हैं, यानी कि सुबह उठ के स्नान करने के बाद सूर्य देव को अर्घ भी देते हैं, शनि देव का भी पूजा करते हैं और साथ ही साथ पीपल का भी पूजा करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप लोग मंगलवार को pipal ka puja करती हैं तो वह आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होने वाला है। अगर आप सुबह स्नान करके मंगलवार व्रत रखती हैं तो जैसे नियम के अनुसार आप पूजा करती हैं वैसे कीजिएगा, और साथ ही साथ आप इस दिन पीपल में भी जल जरूर दीजिएगा। माना जाता है कि पीपल में प्रत्येक दिन जल देने से आपके घर की सारी समस्याएं भी दूर हो जाएंगी।
दोस्तों, आप सभी को पता है काला तिल हमारे लिए कितना लाभदायक है। अगर आप खान पान में भी काला तिल का इस्तेमाल करती हैं तो इससे भी आपके स्वास्थ्य को कभी भी कोई भी खराबी नहीं होगी। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप काला तिल का विशेष उपाय शनिवार के दिन करती हैं, यानी कि शनिदेव को काला तिल का लड्डू अगर गुड़ में डाल के बना के खिल देने से, चढ़ाने से बहुत ही ज़्यादा लाभदायक और शुभ फल मिलता है। दोस्तों, आप सभी को पता है कि शनिवार के दिन काला तिल का तेल चढ़ाने से भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक फल मिलता है। आप सभी को पता है दोस्तों, हमारे घर के इधर कनेल का फूल होता ही होता है। आज मैं आपको बताऊंगी कनेल का फूल का विशेष उपाय। दोस्तों, आप सभी को पता है कि सोमवार के दिन महादेव का दिन, उस दिन हम लोग उजला पुष्प के साथ कनेल का भी पुष्प देवता को अर्पित करते हैं। माना जाता है कि अगर आप बृहस्पतिवार के दिन कनेल का फूल का माला बना के विष्णु देव को चढ़ाती हैं तो इससे आपकी सारी मनोकामनाएं शीघ्र ही पूर्ण हो जाएंगी। यानी कि अगर आप केले के वृक्ष में पूजा करती हैं तो इसमें भी आप कनेल का फूल का माला जरूर पहनाइएगा। ऐसा करने से आपकी जो भी मनोकामनाएं हैं जल्द से जल्द पूर्ण हो जाएंगी। दोस्तों, आप सभी को जब भी आप मंगलवार के दिन पीपल का पूजा करती हैं तो उसमें कनेल का फूल जरूर चढ़ाइएगा। माना जाता है कि अगर कोई गरीब व्यक्ति है, यानी कि अगर हम लोग दिवाली करते हैं और सोने का आभूषण नहीं खरीद सकते हैं, तो अगर आप इस दिन कनेल का फूल भी माँ लक्ष्मी को चढ़ाती हैं या अपने घर तोड़ के लाती हैं तो यह एक तरह से आपके घर सोना आया ऐसा माना जाता है। इसलिए कनेल का फूल बहुत ही ज़्यादा विशेष उपयोगी वाला सामान है, फूल है, तो इसे आप सभी को ज़रूर प्रयोग करना ही चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों, दिन मंगलवार का है यानी हनुमान जी का, तो आप इस दिन अड़हुल का फूल भी ज़रूर चढ़ाइए। जैसे आप पूजा पाठ करती हैं वैसे ही अड़हुल का फूल भगवान को अर्पित कीजिएगा और साथ ही साथ विशेष तौर से आप पीपल के भी पेड़ में अड़हुल का फूल ज़रूर चढ़ाइएगा। अड़हुल यानी कि लाल रंग, लाल रंग बहुत ही ज़्यादा शुभ माना गया है। कहा जाता है कि अगर आपके घर में किसी भी तरह का कोई गलत साया है, नकारात्मक ऊर्जाएं हैं, तो अगर आप अड़हुल का फूल देवी देवताओं को चढ़ाती हैं, यानी कि ग्यारह अड़हुल का फूल ले करके माला बना करके अगर आप देवी देवताओं को चढ़ाती हैं तो इससे आप सभी के घर की सारी की सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। साथ ही साथ अगर आप विशेष रूप से शुक्रवार को माँ वैभव लक्ष्मी का पूजा करती हैं तो इसमें भी अड़हुल का फूल का प्रयोग जरूर कीजिएगा। फूल सूख जाने के बाद अक्सर हम लोग फेंक देते हैं, जो कि करना बहुत ही ज़्यादा पाप कहलाता है। अगर आप लक्ष्मी जी का पूजा करती हैं तो इस फूल को उठा करके आप अपने पैसे वाले स्थान पे रख दीजिएगा। अब दोस्तों, आप सभी को पीपल में पहले जल दे के फूल, चंदन, धूप, दीप, आरती करना है और साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है कि इस उपाय को करते समय आप सभी को घी का दिया जलाना है। माना जाता है जिस घर में प्रत्येक दिन घी का दिया जलता है उस घर में हमेशा ही सुख शांति समृद्धि का वास होता है। लेकिन प्रत्येक दिन घी का दिया जलाना भी संभव नहीं है। अगर आप सरसों का तेल का भी जलाती हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप मंगलवार और शुक्रवार माँ वैभव लक्ष्मी के दिन भी आप घी का दिया जरूर जलाइएगा। वैसे तो बृहस्पतिवार के भी दिन जलाना चाहिए, लेकिन आप अपने यथा समर्थन अनुसार आप सरसों का तेल का भी दिया जला सकती हैं। लेकिन ध्यान रहे कि अगर आप सुबह शाम पूजा घर में करती हैं तो एक ना एक टाइम आपको दिया का प्रयोग जरूर करना चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ दोस्तों कि इसी घी के दिया में आप सभी को थोड़ा सा तिल डालना है। आप अपने हाथ में एक मुट्ठी तिल ले लीजिए और उसे गोल गोल घुमा करके सारे घर की ओर डाल दीजिए, यानी कि एक मुट्ठी में लेके गोल गोल घुमा करके सारे आपको घर में घूमना है। इस तरीका से करके आप अपने तिल को दिया में डाल दीजिएगा। ध्यान रहे दिया बुझना नहीं चाहिए और दिया जलाने के बाद आपको यह चीज़ करना है। ऐसा करने से अगर आपके घर में किसी भी तरह का अलक्ष्मी का प्रवेश है या आपके घर में धन दौलत नहीं टिकता है तो वह चीज़ का समस्या आपके घर से हमेशा के लिए चली जाएगा और आपके घर में हमेशा धन और दौलत ही बना रहेगा। तिल का यह उपाय आप मंगलवार और शनिवार के दिन विशेष रूप से जरूर कीजिएगा। अगर आप प्रत्येक मंगलवार करती हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप आप गिन के सात मंगलवार इस उपाय को जरूर कीजिएगा। अगर आप मंगलवार और शनिवार भी करती हैं तो गिन के आपको सात दिन करना है। उम्मीद करूंगी दोस्तों बताया हुआ अचूक उपाय पसंद आएगा। पसंद आने पर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसी तरीके का फिर से आप सभी को नया वीडियो मिलेगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।